गुलाब नभी आजाद की तरफ से जुआरी बयान में कहा गया है कि उनकी सेहत अच्छी नहीं है और इसलिए वो प्रच्च्वारे नहीं कर पाएंगे आजाद ने अपने नेताओं से अपील करते हुए कहा कि अगर आपको पर्चा वापस लेना है तो ले सकते हैं दिली से कश्मीर की राजनीती में गए पूर्व केंज्रिय मंत्रिय गुलाब नभी आजाद वोटिंग से पहले सरेंडर मोड में पहुँच गए हैं चुनाव नहीं लडने की खोशना के बाद अब आजाद ने प्रच्च्वार भी नहीं करने का फैसला किया है वैसे तो आजाद ने इसका कारण सुआस्थे बताया लेकिन एन चुनावी वक्त में उनकी इस एलान के अलग ही सियासी माईने निकाले जा रही हैं श्रीनगर से लेकर दिल्ली तक सियासी गलियारों में एक सवाल पूछा जा रहा है कि क्या सच में सुआस्थे की वज़वा से आजाद ने कश्मीर से दूरी बना ली है दमखम से चुनाव लड़ने का एलान किया था 1970 के आसपास राजुनीती में कदम रखने वाले गुलाब नभी आजाद जमुकश्मीर के पूर्व मुख्यमंद्री भी रह चुके हैं इसके लावा आजाद केंद्र की कई सरकारों में मंद्री रहे हैं आजाद 2014 से 2021 तक राज्य सभा में नेता प्रतिपक्ष रहे हैं कॉंग्रिस के भीतर आजाद की गिंती शीर्ष नेताओं में होती है मार्च 2024 में जब लोगसभा चुनाव की घोशना हुई तो डेमोक्रेटिव प्रोग्रेसिव अजाद पाटी ने गुलाब नभी को बारमूला सीट से प्रत्याशिक हुशित किया लेकिन नाम एलान होने के कुछ दिन बाद ही आजाद ने चुनाव नहीं लड़ने की घोशना कर दी इसके बाद चुनाव में आजाद की पाटी की तरफ से तीन जगाहों पर उमीदवार उतारे गए चुनाव आयों के मताबिक तीन सीटों पर टीपी एपी के उमीदवारों को 80264 वोट ही मिले तीनों ही सीट पर आजाद की पाटी के नेताओं की जमानत जप्त हो गई इसके बाद गुलाम के विधान सभा चुनाव लड़ने की अटकले शुरू हुई कहा गया कि वो अपने पुरानी भदरवार सीट से चुनाव लड़ सकते हैं लेकिन विधान सभा चुनाव की खोशना होते ही आजाद ने मैदान में नहीं उतरने की खोशना कर दी जम कश्मीर में पहले चुरण की सीटों के लिए प्रचार शुरू हो गया था इनमें अधिकांश वो सीटे हैं जहां अजाद की पाटी खुद को मजबूत मान रही थी अजाद की पाटी पहले चुरण के 24 में से 13 सीटों पर चुनाव लड़ने की घोशना भी कर चुकी थी लेकिन प्रचार शुरू होते ही आजाद ने रैली नहीं करने की घोशना कर दी आजाद की तरफ से ज्वारी बयान में कहा गया कि उनकी सेहत अच्छी नहीं है इसलिए वो प्रचार नहीं कर पाएंगे आजाद ने अपने निताओं से अपेल करते हुए कहा कि अगर आपको परचा वापस लेना है तो ले सकते हैं बात करें आजाद के बैक फूट पर तो पहले पॉइंट में जमु कश्मीर में आजाद को किसी बड़ी पार्टी के साथ गट बंदन की उमीद नहीं थी लेकिन उनकी दाल नहीं गली पहले का गया कि कश्मीर में आजाद की पार्टी बीजेपी से गट बंदन कर सकती है लेकिन यहां भी बात नहीं बनी फिर बीच में चर्चा उड़ी की आजाद पार्टी का कॉंग्रिस के साथ गटबंदन हो सकता है आजाद यहां भी फेल रहे बात करें दूसरे पॉइंट की तो घाटी में राजवी का दर्जो और अनुछेद 370 का बड़ा मुद्दा है आजाद इस पर रवया दुल्मुल ही रहा है जब केंद्र 370 हटा रही थी उस वक्त आजाद ही नेतर पतिपक्ष थे कहा जाता है कि आजाद खुद लड़कर इस गुस्से का शुकार नहीं होना चाहते लोग सभचुनाव में गुलाब नभी यह रिजल्ट देख चुके है बात करें आखरी और तीसरे पॉइंट की तो शुरुआत में ताराचंद से लेकर कई बड़े नेता गुलाम नभी आजाद की पार्टी में गए लेकिन अब उनमें से अधिकान शुनेता पार्टी छोड़ चुके है कुल मिलाकर कहा जाए तो घाटी में लड़ने के लिए आजाद के पास ना तो वर्तमान में नेता है और ना नीती गुलाम नभी को लेकर इस बात पर भी चर्चा तेज है जिसकी वज़ा है पहली वज़ा गुलाम नभी आजाद की उम्र गुलाम वर्तमान में 76 साल के हैं कश्मीर में अब जब अगली बार चुनाव होंगे तो उनकी उम्र करीब 80 के आसपस रहेगी दूसरी वज़ा उनकी राजुनीती में रही है गुलाम नभी करीब 20 साल तक कॉंग्रिस में राज्य सभा के ज़रिये ही राजुनीती ही कहा जाता है कि जब राहुल गांधी ने कश्मीर में ज़ाकर काम करने के लिए कहा तो उनकी पगावत कर दी इसी तरह की तमाम खब्र और अन्या अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे पंच्वापकेसजी.डाट कॉम